हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप लोगों से अपनी Kitchen tour दिखाने वाली हूँ, यानी पूरा Kitchen का Tour कराने वाली हूँ। बहुत सारी कमेंट्स आ रही थी मुझे कि मैम अपने Kitchen का आप मुझे दिखाओ कैसा है और ये क्या है। तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों को आज अपने Kitchen का पूरा वीडियो दिखाती हूँ। इंशाल्लाह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगेगी तो लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो। और इंशाल्लाह एक दिन मैं आप लोगों की पूरी Home tour अपनी दिखाऊँगी। है गाइस, तो अब मैं यहाँ से आप लोगों को स्टार्ट कर रही हूँ दिखाना। एग्जैक्टली आपको वे दिख जाए कि कहाँ से मेरा Kitchen स्टार्ट है। तो यहाँ पे मैंने वॉश बेसिन है, you know यहाँ पे डाइनिंग रखा हुआ है, तो यहीं पे मैंने वॉश बेसिन लगाया हुआ है। इसको पूरा वैनिटी का पूरा टोटल लुक दिया और इसको डिज़ाइन मैं और मेरे हस्बैंड मिल के हम लोग खुद किए हैं। उनका डिसीजन था इसको ब्लैक करने का और इसे इस तरह का मतलब मैंने <laughs> सजा के रखा है कि ये चीज़ें यहाँ पे होनी चाहिए, अच्छा लगेगा। मतलब अगर आपको हैंड वॉश करें तो ज़रूरत की सारी सामान यहाँ पे होनी चाहिए, like hand wash and tissue papers. और थोड़ा सा मैंने वहाँ फ्लावर पॉट रख के सजा दिया। और यहाँ पे मैंने टू इन वन यानी हॉट एंड कोल्ड वाटर वाला टैप लगाया हुआ है। और अभी मैंने इसको इस तरह से ब्लैक की वैनिटी पे मैंने यहाँ पे सोप, टावल और सारे मतलब सामान यहाँ पे रखती हूँ ना, सोप वगैरह रखती हूँ। थोड़ा सा वहाँ पे मैंने लॉक नहीं लगाया, इसमें गलती हो गई और तो वहाँ पे मैंने और बांध दिया है। और ये मैट्स मैंने मैच करके यहाँ पे लगाए हुए हैं, तो देख सकते हैं ये ओवरऑल लुक बहुत अच्छा आ रहा है यहाँ। तो इस तरह का ये पूरा लुक है। हैंडल वगैरह रोज़ गोल्ड की की हुई है, तो यहाँ का ये लुक बहुत अच्छा लगता है। कुछ लोगों को बहुत पसंद आया तो इसकी लोग कॉपी भी बना रहे हैं, you know इनके फ्रेंड एंड और सब लोग इसको बनाना चाह रहे हैं, तो अच्छा है, मुझे भी अच्छा लगता है, ये भी अच्छा है। और पीछे जो वॉलपेपर्स दिए हुए हैं उसी का लुक मिरर पे आ रहा है, तो बहुत अच्छा यहाँ पे लुक आता है। तो ये इसका टोटल लुक हो गया। और बेसिन वगैरह के डिटेल्स मैं डाल दूँगी, मैंने सब अमेज़ोन से परचेज़ किया है, लाइटिंग एंड एक्सेट्रा, ये टिश्यू होल्डर वगैरह टोटल डिटेल्स चेकआउट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में। अब यहाँ पे ये डाइनिंग है, क्योंकि अगर गेस्ट आते हैं तो यहाँ पे अगर आप खाना इन्हें सर्व कर रहे हो तो you know hand wash करने के लिए एग्जैक्टली सही जगह पे होना चाहिए। यहाँ पे छोटा सा मैंने ये फ्लावर पॉट रखा हुआ है, टिश्यू होल्डर रखे हुए हैं, ताकि यहाँ पे भी कुछ गिर जाए, मैसी हो जाए तो इजी हो जाता है हैंडल करना। और वहाँ पे थोड़ा सा छोटा ट्रे रखा है जिसमें मैं यहाँ पे फ्रूट्स भी रख देती हूँ समटाइम, और कभी दही वड़ा भी सर्व कर सकते हैं। ये लाइट भी मैंने अमेज़ोन से मंगाया हुआ है, चेक कर लीजिएगा। एंड अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आप लोगों को डिटेल्स दूंगी, क्योंकि यहाँ पे मैं कोई प्रमोट नहीं कर रही हूँ। और ये वॉलपेपर और डाइनिंग और Kitchen का ये टाइल्स वगैरह सब कॉम्बिनेशन करके हम लोगों ने चूज़ किया, तो सब किया तो अच्छा लुक निकल गया you know. और यहाँ पे एसी लगाने की बात है, अभी एसी नहीं लगाया हुआ है क्योंकि इतना खर्चा हुआ। और ये बेबी का क्रेडल मैं यहाँ पे ला देती हूँ, इसको इग्नोर कीजिए क्योंकि ये Kitchen का पार्ट नहीं है। तो मैं यहाँ पर ड्रैग करके रूम से ला देती हूँ क्योंकि रूम में बेबी को आराम होता है। ये मैंने माइक्रोवेव के लिए स्पेशली बनवाया हुआ है और यहाँ पे नीचे बर्तन होते रखती थी और ग्लास वगैरह कप तो मेरे बच्चे ना you know सारा कटलेरी सेट यहीं पे मैं रख रख रही थी Kitchen की। तो बच्चे एक एक करके बस फोड़ते जा रहे थे तो लास्ट में मैंने उसे हटा दिया। यहाँ पे माइक्रोवेव सेट कर दिया, उसके ऊपर भी ज़रूरत का you know rice cooker वगैरह भी जब यूज़ करती थी तो रख देती हूँ। मगर बच्चे शैतानियाँ करते हैं तो इसलिए मैंने अभी वहाँ पे हटा दिया उसे। सो गाइस यहाँ पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये मैंने अमेज़ोन से मंगा के पेश किया था। अच्छा लगता है वहाँ पे इस तरह का Kitchen पे रखना और यहाँ पे मैंने की होल्डर यहीं पे लगा दिया था। और यहाँ पे मेरा फ्रिज है, ये डबल डोर फ्रिज है, डोर बाई डोर है। थोड़ा बड़ा है लुक, you know कैमरे में थोड़ा छोटा दिखता है, बड़ा है, बहुत बड़ा। तो ये सेटअप यहाँ पे कर दिया, मुझे दोनों तरफ़ मैनेज हो जाती है ना Kitchen में जब कुक करते हैं वेजिटेबल्स के लिए भी आराम हो जाता है और फ्रिज में वाटर वगैरह रखते हैं तो सामने डाइनिंग टेबल पे खाने में भी आराम हो जाता है। ये मेरा सेमी modular kitchen है और मैं क्यों सेमी मॉडुलर बोल रही हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरे पास अभी कुछ ही ना, यानी पूरा चिमनी वगैरह मैंने नहीं सेटअप करवाया और ऊपर में मैंने ये नहीं कैबिनेट बनवाया है, इसलिए इसको मैं सेमी मॉडुलर कह रही हूँ। और इस तरह से मैंने यहाँ पे रैक्स ओपन रखा है और इजी हो जाता है। और इस तरह से सारे अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे जो डब्बे वगैरह है ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है और कुछ चीज़ें मैं कोलकाता से लाई थी और ये मैंने लोकल मार्केट से ख़रीदा है। ये dailyvlog में मेरा चेक कर सकते हैं। ये होल्डर्स जो स्पून स्पैचुला होल्डर्स हैं ये भी मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया हुआ है। इसका one thirty sorry one ninety five one eighty six rupees almost price थी। वन ईयर हो गया है मेरा ऑलमोस्ट इसे लिए। बहुत आसान होता है ना, चीज़ें टंगी हुई रहती है जल्दी जल्दी में आप ले लो और उसके बाद उसको यूज़ करो और फिर हैंग कर दो। यहाँ पे एप्रन रखा है और वहाँ पे मैंने कपड़ा लिया, जब कुछ हॉट चीज़ें हो जाती है उसको उठाने और रखने का काम आता है तो यहाँ पे मैंने ये Kitchen टावल्स होते हैं तो इसको मैं यूज़ करती हूँ। मेरे लो, लोकल मार्केट में इजी मिल जाता है, विशाल मेगा मार्ट या फिर बिग बाज़ार वगैरह में, तो वहाँ से आप परचेज़ कर लिया कीजिए। बहुत अच्छा होता है इसको यूज़ करना अदर कोई चीज़ से। यहाँ पे मैंने ब्लेंडर अपना यहीं पे रखा हुआ है क्योंकि बीट करने का काम अगर बहुत रेयर होता है बट अगर होता है तो बहुत ईजी हो जाता है वहाँ से हैंडल करना। छोटा सा वहाँ पे जो पोट वो जार दिख रहे हैं वो लेफ़्ट ओवर ऑयल हो जाती है ना, पूरी वगैरह छानी या बेबी का फ्राइज़ वगैरह तो बच जाती है तो मैं उसमें रखती हूँ। एक मैंने रखा है अचार के लिए तो मैं आगे दिखाऊँगी वीडियो में। और एक मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल की जार रखी है और एक मैंने रखा है रिफाइंड ऑयल की। और हनी का एक छोटा सा जब मैं यूज़ करती हूँ तो, और उसको मैंने एक ट्रे में रखा हुआ है इसलिए देख सकते हैं क्योंकि वहाँ पे जो सरफेस पे ऑयल होता है ना तो पूरी आपकी प्लेटफॉर्म पे फैल जाता है। तो ये आप नोटिस कीजिएगा, आपके घर पे भी इस तरह की प्रॉब्लम होती होगी। तो ये आप रखिए और सेपरेट रखा करिए ऑयल की बरनी को, ऑयल के जार या कंटेनर जो भी आपके पास हो। और वहाँ पे देख रहे ये वेजिटेबल्स कट रहा है, उसका इस्तेमाल करती हूँ और यूज़ कर रहा है तो अदरवाइज़ वो साइड में रख देती हूँ। और ये प्लेटफार्म मेरा एल शेप का प्लेटफार्म है, सी देख सकते हैं, ओपन Kitchen है, अच्छा है। और ये डिज़ाइन वगैरह मैंने सब पहले से डिज़ाइन किया, फ्रिज से मैच करवाते हुए डाइनिंग टेबल से सब टोटल किया था। और ये गैस स्टोव की बात करते हैं, ये एलिका की गैस स्टोव है, इसकी सारे नॉब उल्टे हैं। तो अगर आप बेसिकली अगर इंडियन वाला नॉर्मल पहले यूज़ करते थे ना, क्योंकि ये इटालियन ब्रांड है ना, तो थोड़ा उल्टा नॉब है, तो मुझे स्टार्टिंग में बहुत दिक्कत हुआ। प्रेस्टीज में ऐसा नहीं है या फिर पीजन में, तो एक दो दिखने नॉर्मल हो गया, एक उसका उल्टा है, टूट गया था, इसलिए फ्रैंकली स्पीकिंग तो बता रही हूँ। ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया था। ये तवा और चौकी और जो बेलन होती है ना, उसको होल्ड करने के लिए बहुत अच्छा लगता है। उसके साथ ये मुझे कप होल्डर भी मिला था। ये भी मैंने अमेज़ोन से थ्री फिफ्टी रुपीज़ में ऑलमोस्ट परचेज़ किया था। बहुत अच्छा लगता है, इसको यूज़ कीजिएगा, बहुत ईजी है इसको कप वगैरह होल्डर करने के लिए। तो यहाँ पे एक विंडो जो होती है ना, वहाँ पे स्पेस जो बचा हुआ तो मैंने उसको भी यूज़ कर लिया, छोटा सा प्लांट रख दिया। और पहले मैंने रियल प्लांट रखा हुआ था, तो अभी बहुत ज़्यादा समर होने की वजह से ना वो नहीं रहा, मतलब वो सूख गया, तो मैंने हटा दिया। फिर केटल मैंने रख दिया गर्म पानी करने, बहुत ईजी होता है, इतना जल्दी गर्म करता है ना पानी कि आप सोच नहीं सकते हो। तो इस ये भी मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया, बट बहुत दिन पहले, बट डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, चेक कर लीजिएगा। टिश्यू होल्डर भी मैंने यहाँ पे Kitchen वाला रखा हुआ है, क्योंकि अगर ये होता है ना तो बहुत जल्दी कुछ गिर जाता है ना, तो जल्दी से आप मैसी हटा सकते हैं और बहुत जल्दी ये ड्राई हो जाता है। और स्पैचुला, स्पून, फोक, नाइफ़ सब मैं एक ही ये होल्डर में डाल देती हूँ और आसान है, जल्दी मिल भी जाता है। ये पीजन वाला ये बहुत चार साल पहले मैंने लिया था, अभी तक चल रहा है, क्योंकि अब इसको यूज़ करना शुरू किया है, इंडक्शन है और अच्छा काम कर रहा है, बहुत अच्छा, क्योंकि फिर टच स्क्रीन का कोई ज़रूरत नहीं है, अभी आप वर्क बहुत अच्छा कर रहा है, तो मैंने इसको यूज़ कर लिया। राइस कुकर वगैरह भी हटा दिया है, जब यूज़ करती हूँ तो रखती हूँ, अदरवाइज़ साइड रख देती हूँ। ये होल्डर भी देख रहे हैं ना, क्योंकि मैं खाना बनाने का भी मुझे बहुत शौक़ है, तो मैं बहुत सारे स्पाइसेस रखती हूँ, नॉर्मल मसालों के अलावा भी अदर सारा मसाला, तो बहुत ज़्यादा मुझे ज़रूरत होती है रैक्स की, तो ये भी मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया था। और सरफेस भी देख रहे हैं, मैं एनी टाइम क्लीन रखती हूँ, क्योंकि अगर आप क्लीन रखना पसंद करते हैं ना तो आपको चीज़ें बहुत अच्छा से असेंबल करके जगह पे रखना पड़ता है और आपको क्लीन और साफ़ Kitchen चाहिए होगा। तो मैं Kitchen बहुत साफ़ और क्लीन रखना पसंद करती हूँ ऑलवेज़। एक डे में एक बार करती हूँ और एक बार नाइट में, <laughs> बीच में थोड़ा गंदा होता है, फिर बच्चों को केयर करने के बाद रात में रोटी पकाने के बाद फिर से वापस इसी तरह का कर देती हूँ। ये देख रहे हैं ना, पॉट होल्डर वगैरह, बर्तन वगैरह रैक रखने वाला, ये टू लेयर रैक है, ये भी अमेज़ोन से मैंने लिया था। इसको खुद असेंबल करना पड़ता है, जब वॉश करती हूँ तो हो जाता है, खोलना पड़ता है वहाँ से, इस तरह से बहुत आसान है। ये इसमें ड्रेनर के साथ है, तो आपका ये जो सरफेस है ना वो ड्रेन गीला नहीं होता है, बहुत अच्छा है, तो ये ज़रूर परचेज़ कीजिए। और ये न्यू टाइप का ये शावर है, पहले तो मेरे पास नॉर्मल थी, तो ये मैंने अभी यहाँ पे लगाया है, इसको चेंज भी कर सकते हैं। शावर अगर वेजिटेबल्स वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो ये भी अमेज़ोन का ही है, बता दूँ। और ये सिंक भी न्यू मॉडल सिंक है, ये भी अमेज़ोन का ही है, तो मैं बता दूँ, क्योंकि मैं अमेज़ोन से बहुत चीज़ें अक्सर ख़रीदती हूँ।
बस वो एक छोटी सी वो ग्रीन वाली जो होल्डर देख रहे हैं सोप, वो मैंने मीशो से मंगाया हुआ था। तो ये मेरा ओवरऑल ऑल Kitchen का ये लुक आता है एल टाइप का, देख सकते हैं। ये जो मैट यहाँ पे बिछी हुई है ना, ये मैंने अमेज़ोन से भी मंगाया हुआ है और बहुत अच्छा लगता है ये मैट, लुक बहुत अच्छा दिया। जब मैंने सोचा सब कुछ ग्रे और थोड़ा ब्लैक और तो इसलिए मैंने थोड़ा ग्रीन ग्रीन कुछ चीज़ें कर दी तो अच्छा लगा। सो गाइस वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।